हेलो फ्रेंड्स, Allmartz में आपका स्वागत है। मेरा चैनल उन लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है दोस्तों जो Share Market में इन्वेस्ट करते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट शुरू करने की सोच रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SBSCRIBE कर लीजिए और Notification BELL को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट Companies के videos की जानकारी सबसे पहले मिल सके। आज आप लोगों को एक न्यू आईपीओ के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये आईपीओ Likhitha Infrastructure के द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। ये कंपनी अपने आईपीओ के जरिए 61 करोड़ रुपीस के अप्रॉक्स में फंड रेज करना चाहती है। इसका प्राइस बैंड 117 से 120 रुपीस पर शेयर पर रखा गया है और मार्केट में फ्रेश इशू लगभग 51 लाख इक्विटी शेयर्स के होने वाले हैं। इस आईपीओ की लॉन्च डेट 29 सितंबर है और लास्ट डेट 1 अक्टूबर को होने वाला है। इसकी लिस्टिंग बीएसई और एनएसई में 12 अक्टूबर को होगी। ये तो था इस कंपनी के आईपीओ के बारे में। अब चलिए जानते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में। ये company oil and gas pipeline infrastructure की सर्विस प्रोवाइड करता है इंडिया में। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है दोस्तों। CGD city gas distribution companies को भी ये operation and maintenance service provide करता है। इस कंपनी की प्रेजेंस मोर देन 16 स्टेट्स में है और 2 यूनियन टेरिटरीज में भी इसका प्रेजेंस है। Likhitha Infrastructure ने 600 किलोमीटर लंबी ऑयल एंड गैस पाइपलाइन बिछा दी है पिछले 5 सालों में और अभी 800 किलोमीटर के प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। इस कंपनी ने first trans national cross country pipeline को भी बिछा रखा है, जो कि इंडिया को नेपाल से कनेक्ट करता है। बात करते हैं इसके रेवेन्यू की, तो पिछले साल से इस साल इसके रेवेन्यू में 15.6% की इंक्रीमेंट हुआ है और इसका रेवेन्यू 161.24 करोड़ पे पहुंच गया है। फाइनेंशियल ईयर 90 में 60.2% का इंक्रीमेंट होकर 139.48 करोड़ तक रेवेन्यू पहुंच गया था। रेवेन्यू ग्रोथ का अगर सीएजीआर देखा जाए पिछले 5 सालों का तो देख सकते हैं 38.96% का है और प्रॉफिट है दोस्तों 58.56% का। अगर फाइनेंशियल ईयर 1920 का प्रॉफिट देखा जाए तो 11.30% का इंक्रीमेंट हुआ है पिछले साल से। इसके साथ साथ UTI AMC का भी आईपीओ लॉन्च हो चुका है दोस्तों, आप वहां से देख सकते हैं। मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सो फ्रेंड्स, अब आप इस कंपनी के बारे में जान गए हैं, तो क्या आप इसका आईपीओ खरीदना चाहेंगे कि नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक, शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।